So finally Vicky Kaushal की upcoming movie Sam Bahadur का ट्रेलर आ चुका है साढ़े पाँच बजे और मैं देख चुका हूं। तो सबसे पहले मैं Vicky kaushal को सॉरी बोलना चाहूँगा क्योंकि मुझे इस मूवी का जितना अच्छा टीजर लगा था उतना अच्छा ट्रेलर नहीं लगा। मैं हर एक सेकंड में वेट कर रहा था कि कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जिससे गूज बम्स आएंगे या शॉकिंग जैसा फील होगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ ट्रेलर में। और सबसे अच्छा मुझे इस ट्रेलर में लगा है वो है Vicky kaushal की एक्टिंग। Vicky kaushal sam bahadur का रोल प्ले कर रहे हैं। भाई उनकी मेहनत साफ दिख रही है दोस्तों कि कितनी मेहनत की है उन्हें अपने किरदार पर। उनका बोलने का स्टाइल देख लीजिए, चलने का स्टाइल देख लीजिए, उनके हाव भाव देख लीजिए एंड उनकी डायलॉग डिलीवरी देख लीजिए। भाई कमाल की एक्टिंग की है, उनकी एक्टिंग के दम पर यहाँ मूवी चलेगी दोस्तों, ये तो कंफर्म है। sam bahadur का जो उन्होंने रोल प्ले किया है उसमें जान फूंक दी है और जितने भी उनके लुक्स देखने को मिले हैं ट्रेलर में भाई एक नंबर है। सानिया मल्होत्रा जो Vicky kaushal की वाइफ का रोल प्ले कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ फातिमा सना शेख जो श्रीमती इंदिरा गांधी का रोल प्ले कर रही हैं। भाई बिल्कुल भी मैच नहीं हो रहा है, वाह वाली फीलिंग नहीं आ रही, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी श्रीमती इंदिरा गांधी का रोल कई सारी मूवियों में इससे अच्छा देख चुके हैं और इस मूवी में अच्छा हो सकता था बट नहीं हो पाया। लेकिन बाकी जो स्टार कास्ट दिखी वो ठीक लग रही है। ट्रेलर ओवरऑल काफ़ी अच्छा लग रहा है, पॉजिटिव वाइब आ रही हैं। लेकिन इसका सामना हो रहा है एनिमल मूवी से, क्योंकि एक तारीख को sam bahadur भी आ रही है, मतलब एक दिसंबर को, वहीं एक दिसंबर को ही रणबीर कपूर की एनिमल मूवी भी आ रही है। इन दोनों को भी ज़बरदस्त क्लैश देखने को मिलेगा, लेकिन दोनों की टारगेट ऑडियंस अलग-अलग है, क्योंकि एनिमल एक मास मूवी है दोस्तों, एक्शन मूवी है, जैसा कि ट्रेलर में हम लोग देख चुके हैं, टीजर में हम लोग देख चुके हैं। और वहीं दूसरी तरफ sam bahadur एक रियल बेस्ड स्टोरी होने वाली है, तो काफ़ी मज़ा आने वाला है दोस्तों। मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि एनिमल मूवी की ऑडियंस ज़्यादा होगी sam bahadur movie के अकॉर्डिंग। फिलहाल आप लोगों की क्या राय है दोस्तों, कमेंट करके जरूर बताइएगा। और सबसे पहले आप कौन सी मूवी देखेंगे दोस्तों, कमेंट करके जरूर बताइएगा। और थोड़ा सा भी मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। चलता हूँ दोस्तों, मिलता हूँ किसी ना किसी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिए, good night and take care.